गुजरात के मुख्यमंत्री के पद पर काम कर रहे और उसके बाद देश की राजनीति में 2014 में कदम रखा और पूरे देश में अपनी लहर चला दी और उसके बाद देश के प्रधानमंत्री बने। लेकिन इस लहर में भी Bjp के कई बड़े नेता चुनाव हार गए थे, जिसमें एक थी स्मृति ईरानी। आपको बता दें कि स्मृति ईरानी ने उत्तर प्रदेश से Rahul Gandhi के खिलाफ चुनाव लड़ा था। चुनाव हारने के बाद भी स्मृति ईरानी को कैबिनेट में जगह मिली थी और उन्हें सबसे पहले बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्रालय दिया गया था, Manav sansadhan mantraly. लेकिन उसकी शिक्षा पर सवाल खड़े होने के बाद उन्हें Textile minister बना दिया गया। सबसे पहले सवाल 2015 में उठे थे, जब एक Congress नेता Nilmani Sendek ने असम में कार्यक्रम के दौरान बिना कुछ सोचे समझे स्मृति ईरानी को पीएम मोदी की दूसरी पत्नी बता दिया था। उन्होंने कहा कि इसीलिए स्मृति ईरानी को इतना महत्व दिया जा रहा है। Nilmani के इस बयान के बाद Congress और उनकी काफ़ी आलोचना हुई थी और वो उस वक्त मीडिया की सुर्खियों में रहे थे। उसके बाद अब जब एक बार फिर चुनावी मौसम नज़दीक है, ऐसे में इस बात के पूरे आसार हैं कि ये बात एक बार फिर से चुनाव में पहले उठाई जा सकती है। वहीं आपको बता दें कि इन आरोपों के बाद स्मृति ईरानी ने कहा था कि वो पीएम मोदी को अपना भाई मानती हैं और उनसे राजनीति करना भी सीख रही हैं।